हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप Whatsapp Ke Notification ko Kaise Band करेंगे। तो Whatsapp Ke Notification को दो तरीक़ा से हम बंद करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं और बताते हैं। तो पहला तरीका क्या है कि सबसे पहले आप अपने व्हाट्सएप को ओपन कर लें और जैसे आप व्हाट्सएप को ओपन करेंगे तो सबसे ऊपर आपको दिखेगा थ्री डॉट, तो थ्री डॉट पे आपको क्लिक करना है और सेटिंग पे चले जाना है। सेटिंग पे जैसे जाते हैं तो यहाँ पे आपको दिखाई देता है नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन मैसेज ग्रुप और एंड ऑल टोन्स। तो नोटिफिकेशन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे तो आपको सबसे ऊपर दिखाई देगा कन्वर्सेशन टोन्स और नीचे है नोटिफिकेशन टोन। तो आप को क्या करना है, आपको चले जाना है ऊपर कन्वर्सेशन टोन को यहाँ से क्लोज़ कर देना है। जैसे क्लोज़ करेंगे तो आपकी कोई भी नोटिफिकेशन व्हाट्सएप पे नहीं आएगी, कुछ भी मैसेज का नोटिफिकेशन सुनाई नहीं देगा, साउंड नहीं आएगा। इसके बाद हम चलते हैं दूसरी तरीका। दूसरी तरीका क्या है, दूसरी तरीका ये है कि आपको चले जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग में। तो सेटिंग में जैसे आप जाते हैं तो यहाँ पे आपको आ, क्या सर्च करना है, यहाँ पे आपको देख लेना है ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको दिखाई देता है, यहाँ पे आपको दिखाई देता है ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। ये देखिए नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन पे आपको कन्वर्सेशन के नीचे नोटिफिकेशन है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं तो इसमें बहुत सारी ऑप्शन दिखाई देता है, जो जो जिसका जिसका आपको नोटिफिकेशन बंद करना है उस पर उसका कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है, इसको सबको ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ऐप्स एंड व्हाट्सअप है, तो व्हाट्सअप का यहाँ से नोटिफिकेशन दो तरीक़ा से आप कर सकते हैं नोटिफिकेशन को बंद। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें ताकि इस तरह का और भी वीडियो हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहें। तो गाइज़ फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए guys bye bye, take care.